है गाइस तो कैसे आप सब? तो आ चुका हूँ फिर से एक न्यू वीडियो लेकर आपके सामने। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube channel को कैसे customize कर सकते हैं। दोस्तों, अगर एक न्यू यूट्यूबर है और आपने नया नया चैनल बनाया है यूट्यूब पे, तो आप अपने YouTube channel को प्रोफेशनल तरीके से कैसे बना सकते हैं, उसके लिए आपको दोस्तों चैनल को customize करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप अपने चैनल को customize कर लेते हैं दोस्तों, तो आपका चैनल जो है वो काफ़ी प्रोफेशनल तरीके से दिखने लगता है, ठीक है। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि कैसे आप अपने YouTube channel को customize कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप अगर अपने YouTube channel को customize कर लेते हैं तो कैसा दिखता है आपका चैनल। और दोस्तों, ये एक चैनल वो भी दिखाऊंगा जिसका YouTube channel जो है customize नहीं है, तो क्या डिफरेंस है दोस्तों customize करने में और customize नहीं करने में। तो सबसे पहले मैं अपना यूट्यूब ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। यूट्यूब ओपन करने के बाद दोस्तों ये मेरा एक चैनल है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखिए अपने लोगो पे क्लिक करता हूँ और दोस्तों यहाँ पर चैनल पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों ये YouTube channel जो है मेरा customize है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने इस चैनल को खोला दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक सेक्शन आ गया, यहाँ पर होम का, वीडियोज़ का, प्लेलिस्ट का और यहाँ पर दोस्तों कम्युनिटी का, स्टोरीज़ का, चैनल का और अबाउट का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिल जाती है दोस्तों, और कोई भी अगर आपके चैनल पे विजिट करता है तो यहाँ पर आपको होम पे आता है तो टोटल वीडियोस की लिस्ट मिल जाती है। उसके बाद वीडियोज़ है, स्पेशली यहाँ पर जितनी भी है वीडियो सेक्शन में सारी वीडियोज़ मिल जाती है, ठीक है। और उसके बाद प्लेलिस्ट का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, आप टोटल यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाती है। उसके बाद कम्युनिटी गाइडलाइंस का यहाँ पर कम्युनिटी का है, कम्युनिटी में आपने क्या क्या पोस्ट पोस्ट किया दोस्तों, टोटल यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है। उसके बाद स्टोरी आ जाता है यहाँ पे, इसी तरह चैनल आ जाता है और अबाउट आ जाता है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से आपका चैनल हो जाएगा customize करने के बाद। तो ये काफ़ी प्रोफेशनल तरीका से ये चैनल लग रहा है दोस्तों, ठीक है। तो customize जब अपने चैनल को कर लेंगे तो कुछ इस तरह से आपका चैनल दिखेगा। अब दोस्तों यहीं पर मैं आपको एक और चैनल दिखाता हूँ जो channel customize नहीं है किया हुआ, ठीक है। तो वो देखिए अभी आपको कैसा लगेगा। तो ये एक चैनल है दोस्तों। अब देखिए ये channel customize नहीं है किया हुआ, तो मैं इस पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ और दोस्तों यहाँ पर देखिए चैनल पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कोई भी प्लेलिस्ट या फिर कम्युनिटी का या फिर वीडियोज़ का, होम का, अबाउट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। देख रहे हैं आप, कहीं पर भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने चैनल को customize जब करेंगे ना तो आपका चैनल काफ़ी प्रोफेशनल रहेगा। तो आइए जानते हैं कि कैसे आप अपने चैनल को customize कर सकते हैं और कुछ प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं अपने YouTube channel को। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पर दोस्तों गूगल क्रोम यूज़ करने वाला हूँ, तो चलिए मैं अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ। ब्राउज़र ओपन होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे यूट्यूब सर्च कर लेना है, या फिर दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए यूट्यूब का एक ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। तो यूट्यूब पे मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। यूट्यूब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री लाइन पे जाना है, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइज का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो डेस्कटॉप साइज पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका फ़ोन जो यहाँ पर कुछ डेस्कटॉप साइज में ओपन हो जाएगा। यूट्यूब ओपन होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो भी ईमेल आईडी है यूट्यूब का, ठीक है, उस ईमेल आईडी को यहाँ पर साइन इन पे क्लिक करना है दोस्तों।
और साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपने ईमेल आईडी से यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अपना ईमेल आईडी से लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने चैनल का एक लोगो दिख जाएगा, तो लोगो पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर दोस्तों क्लिक कर लेता हूँ। लोगो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर में योर चैनल का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको योर चैनल पे क्लिक कर लेना है। इस पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों आपका चैनल आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सिर्फ होम का ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, ना ही वीडियोस का आ रहा है, ना ही कम्युनिटी का आ रहा है, ना ही प्लेलिस्ट का आ रहा है और ना ही अबाउट का आ रहा है। तो दोस्तों आपको कस्टमाइज करने के लिए अपने चैनल को यहाँ पर देखिए कस्टमाइज चैनल का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर सारा ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर home, videos, playlist, channels, documents और अबाउट का यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको फिर से जूम करके दिखा देता हूँ कि देखिए यहाँ पर अब आपका सारा यहाँ पर फीचर जो है वो इनेबल हो चुका है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपको एक डन का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको क्या करना है, डन पे क्लिक कर देना है। इस पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपका चैनल जो है वो कस्टमाइज हो चुका है दोस्तों। तो आइए अब हम आपको फिर से अपने चैनल पर जाते हैं और जाकर दिखाते हैं कि अब आपका चैनल कैसा दिखता है। दोस्तों अभी मैं फिर से आ जाता हूं अपने YouTube channel पे और YouTube channel पे आने के बाद दोस्तों फिर से मैं यहां पर देखिए अपने लोगो पे क्लिक करता हूं और लोगो पे क्लिक करने के बाद यहां पर चैनल का एक ऑप्शन आ रहा है, तो मैं चैनल पे क्लिक कर लेता हूं। और दोस्तों चैनल पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस चैनल पर भी यहाँ पर आपको होम और यहाँ पर वीडियोज़ और यहाँ पर प्लेलिस्ट और यहाँ पर चैनल और दोस्तों यहाँ पर अबाउट का एक ऑप्शन आ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने चैनल को, आप अपने चैनल को दोस्तों काफ़ी प्रोफेशनली बना सकते हैं। दोस्तों ये था आज का छोटा सा वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, अब तक के लिए जय हिंद, बंद।